हरी बोलो, हरी हरी बोलो, हरी हरी बोलो जी। कैसे हैं आप सभी? मेरे लड्डू लाडो कन्हैया केशव, मेरे बिहारी लाला, मेरे गोपू लाला की असीम असीम कृपा से आप सब बहुत अच्छे होंगे जी। आशा करती हूँ आप सभी मेरे लाला लाली की सेवा में मगन मस्त होंगे, उनकी कृपा का, उनकी लीलाओं का आनंद हर पल हर क्षण ले रहे होंगे। कोई प्रश्न लेकर आपके साथ नहीं आई हूँ, आज कुछ ऐसे संकेत आपके साथ में मैं साझा करूंगी जिससे आपको पता चलता है कि आपके जीवन में भी, आपकी भी जो बड़े दिनों से, बड़े ही टाइम से परेशानियां चल रही हैं वो ख़त्म होने वाली हैं और आपके जो दिन हैं वो बदलने वाले हैं। मेरे लड्डू बाबू लाडो की असीम कृपा से मेरे लड्डू बाबू आपको कैसे संकेत देते हैं जी। तो चलिए शुरू करते हैं व्लॉग को। हरी बोल। सब दिन जात न एक समान, बुरा दिन हो या अच्छा दिन हो, वो कभी भी एक जैसा समय नहीं रहता है। जब अच्छा समय नहीं टिकता है तो सोचिए बुरा समय कैसे टिक सकता है जी। बहुत सारे लोग अपनी ज़िंदगी से बड़ा परेशान रहते हैं कि ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ। बिल्कुल भी आप निराश ना हो, बिल्कुल भी आप हताश ना हो और कभी भी ज़िंदगी से शिकायत ना करें। क्या आपको पता है बहुत ऐसे सारे लोग भी हैं जो आपके पास आपकी ज़िंदगी है, आपकी जैसी ज़िंदगी है, वो वैसी ज़िंदगी के लिए तरसते हैं। तो कभी भी अपनी ज़िंदगी को कभी भी ना कोसें, कभी भी उसको इतना हताश होकर के ना जिएं। न जाने कितनी योनियों के बाद में हमको मनुष्य जीवन मिलता है जी, और मनुष्य जीवन में भी मिलता है मेरे लाला लाली का सेवा का सौभाग्य जी। तो चलिए कुछ संकेत जो कि पहले ही मेरे प्रभु अपने सेवादारों को, भक्तों को बता देते हैं, वो क्या है जान लेते हैं। आपका मन हमेशा यदि उदास रहता है, आप हमेशा सोच में रहते हैं, बड़ी गहरी चिंतन में रहते हैं कि ये कैसे होगा, ऐसा हो गया तो अब आगे कैसा होगा, अब क्या होगा, लेकिन न जाने कैसे घर का जो मुखिया है वो अचानक से खुश रहने लगता है। अचानक से ही वो जो व्यक्ति छोटी-छोटी बातों पे चिड़चिड़ापन जिसके अंदर था, वो व्यक्ति छोटी-छोटी बातों से क्या बड़ी-बड़ी बातों से भी उस पे कोई फर्क नहीं पड़ता और वो व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा खुश रहने लगा। आपके घर में बिना आपके बुलाए लोग आपसे मिलने के लिए आने लगते हैं। संकेत सबको देखिए मिलते हैं, लेकिन कुछ गौर करते हैं, कुछ गौर नहीं करते हैं। इसमें सबसे बड़ा संकेत जो है, घर का मुखिया खुश रहने लगेगा, परिवार में जो कलह कलेश होगी वो अचानक से बिल्कुल ख़त्म होने लगेगी और लोगों का आपके घर में आगमन होने लगेगा। ऐसे लोगों का जिनके आने से आपको खुशी मिलती है, आपको अच्छा लगता है जी।
ब्रह्म मुहूर्त का सपना। यदि आप भी ब्रह्म मुहूर्त में कोई बहुत अच्छा सपना देखते हो, बहुत शुभ सपना देखते हो, जैसे कि मानिए आप पानी झरने के पास खड़े हुए हो, तो ये तो सौ लोगों में से एक को आता है। लेकिन ब्रह्म मुहूर्त के समय का कोई आप नॉर्मल सपना भी देखते हो कि आप अपनी छत पे खुले आसमान में खड़े हो, पंछी उड़ रहे हैं, सूर्य निकल रहा है, तो समझ लीजिएगा कि आपके दिन बदलने वाले हैं प्रिय भक्तों। पंछी आकर के आपके घर में अपने आप ही पंछी आकर के बिल्कुल चहचहाने लगे, खेलने लगे, खास तौर से गौरैया। वो अपने आप ही आने लगे, अपने आप ही अपने बच्चों के साथ में आपने जो भी दाने दाने अवश्य रखिए, दाना रखा है, पानी रखा है, बहुत सारे लोग दाना भी रखते हैं, पानी भी रखते हैं, लेकिन जो पंछी होते हैं वो नहीं खाते हैं, लेकिन अकारण ही वो आकर के खाने लगे, तो समझ लीजिएगा कि खुशियाँ आपके दरवाजे पे आ चुकी। और उसमें सबसे बड़ा संकेत होता है कि चिड़िए जो होती हैं वो घोंसला बनाएं और घोंसला बनाने के बाद उसमें वो बच्चे भी दें, तो ये बहुत शुभ संकेत होता है जी। बहुत ज़्यादा समझ लीजिएगा कि आपके घर में खुशियाँ आ चुकी हैं जी। एक मुख्य स्वप्न जो होता है वो होता है सपने में यदि आप अपने पितरों को देखते हो, आप अपनी दादी को देखते हो या अपने पितरों को देखते हो, तो ये भी देखना बहुत शुभ होता है। और पितरों को भी देखिए तो वो पितर बहुत खुश हैं आपके साथ बैठे हैं, बड़े ही खुश खुशी मन से आपके साथ में हैं, तो ये भी सपना बहुत शुभ होता है जी। यदि आप यात्रा के दौरान पे आप सुबह घर से निकलते हो तो आपको दही का भरा पात्र मिल जाए, दूध का भरा पात्र मिल जाए, तो समझ लीजिएगा कि आपका जो भी कार्य के लिए आप जा रहे हो आज वो कार्य आपका सौ गुना ज़्यादा फलदायी होगा। और यदि संदेह आपको दस परसेंट का भी है कि ये होगा कार्य कि नहीं, तो बिल्कुल इतने शुभ और इतने अच्छा आपको दूध और दही मटकी में अगर आपको दिख जाए या दूध पूरा भरा पात्र दिख जाए, तो समझ लीजिएगा वो कार्य को होने से आपका कोई रोक ही नहीं सकता जी। यदि आप कभी दूध और दही का इस तरीके से पात्र देखें भरा हुआ, तो कुछ पैसे अवश्य वहां पे रख दें। फिर बात आती है कि हिरन यदि आपका रास्ता काट जाए, देखिए आपने कभी भी हिरन को जाते हुए अपने आप घर से निकले हो और आपके सामने से हिरन चला जाए, वो कार्य तो पूर्ण हो गया मेरी राधा रानी की असीम कृपा से, मेरी श्री जी की।
और अब मैं आपको एक बहुत मुख्य संकेत बताने जा रही हूँ। ये संकेत है कि यदि आपके द्वार पे कोई साधु, कोई ब्राह्मण आ जाए, यदि आपके द्वार पे कोई साधु ब्राह्मण आपके बिना बुलाए आ जाए और अपना कमंडल वगैरह रख करके आपकी चौखट पे बैठ जाए, तो समझ जाइएगा भक्तों कि आपके जो दुख कलेश है ना वो कट चुके हैं। और वो जब आपके पास से जाएगा ना तो सारा आपका दुख कलेश संकट सब ले के साथ में जाते हैं। उनको भोजन अवश्य कराइए, उनको कुछ दक्षिणा अवश्य दीजिए जी। रात्रि काल में कोई मिष्ठान लेकर के अगर आपके घर में आ जाए तो ये भी एक बहुत बड़ा प्रमाण होता है कि आपका जो वक्त है, आपके जो बुरे दिन यदि चल रहे हैं तो वो अब समाप्त हो चुके हैं जी। शाम के समय, रात्रि के समय यदि आपके पास घर पे कोई अचानक से आ जाता है जो कि फल मिठाई लेकर के आता है, खास तौर से दूध की बनी मिठाई, तो समझ लीजिएगा कि मेरी श्री जी की असीमो असीम कृपा और मेरी श्री जी आपके घर में प्रवेश कर चुके। तो प्रिय भक्तों, ये थे कुछ बहुत अहम संकेत और आप सब विश्वास रखिएगा मेरे लड्डू गोपाल पे, मेरी श्री जी पे असीम विश्वास। उनसे बस एक ही प्रार्थना करिए कि यदि मैं आपकी उंगली पकड़ना भूल भी जाऊं लाला, तो आप मुझे सदैव यूं ही अपने गोद में रखना। मैं यदि आपका नाम जपना एक क्षण के लिए भी भूल जाऊं लाला, लेकिन आप मुझे स्वयं हमेशा सदैव यूं ही ताकते रहना। कभी बस किसी मनोकामना के लिए नहीं, आप ऐसे ही लड्डू बाबू के पास में बैठिए, उनको निहारिए, उनसे बातें करिए, देखिए आपको वो न जाने कितने सौ गुणों से भी आपको ज़्यादा लगेगा कि आपको लड्डू बाबू कितने प्रेम से निहार रहे हैं। तो ये थे कुछ संकेत प्रिय भक्तों, जिनसे आपको पता लगता है कि आपका जो बुरा वक्त है वो समाप्त हो चुका है। जो जो ये वीडियो देख रहे हैं मेरे लड्डू गोपाल, मेरी लाडो की असीम असीम कृपा से उनका बुरा वक्त भी समझ लीजिए टल चुका है जी, और आपके घर में भी आने वाली है खुशियाँ। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने दूसरे ब्लॉग में बहुत जल्दी। हरी बोलो, हरी हरी बोलो, हरी हरी बोलो जी। राधे राधे।